हेलो दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से क्रिकेट का नया दोर आज हम आपके सामने कुछ सुने अंसुने ऐसे किस्से लेके आए हैं जो की लोगों के बीच में काफी कम प्रचलित है और काफी कम लोगों को पता है कुछ ऐसा ये किस्सा T20 फॉर्मेट से लेटेड आज मैं आपको बताऊँगा जो की T20 के रूल्स और फॉर्मेट से लेटेड है जो आज आप T20 देख रहे हो किसी जमाने में या कुछ साल पहले इसी T20 फॉर्मेट को नए तरीके से एक और अलग तरीके से खेला गया था जिसके अंतरगत मैच में एक पूरे मैच में 2020 ओवर होने थे बट वो 2020 ओवर चार इनिंग्स में इसका मतलब पहले जो 10 ओवर है वो एक टीम खेलेगी फिर दूसरी टीम खेलेगी फिर जो दूसरे सेकेंड इनिंग के 10 ओवर है वो दुबारा से वो टीम खेलेगी फिर दूसरी टीम खेलेगी तो ऐसे एक मैच में चार इनिंग फॉर्मेट के अकॉर्डिंग खेली जानी चाहिए थी इतना ही नहीं इस format के अंतरगत एक V area decide किया गया जहां पे batsman के सामने जो V का area निकलता है उस area में एक sport ऐसा रखा गया जहां पे max लिखा गया और वहां पे अगर आपकी ball वहां से उपर हवा में जाती है और छे रन जाते है या आप वहां उस area को आपकी ball टच करती है या उसक इन रन चार रन छे रन तो वह उसको डबल कर दिया जाता था तो तभी इसका नाम max international match रखा गया ऐसा ही एक match experiment के लिए ऐसा ही एक match खेला गया दिसंबर 2002 में जो की ICC team India versus New Zealand के बीच खेला गया तो पहले 10 ओवर में खेलते हुए न्यूजिलेंड ने करीबन 123 रन बनाए पांच विगेट खोके जिसमें नैथे एसले ने सरवाथे की स्कोर किया जो की करीबन 42 रन था 23 गेंदों पर जबाब में इंडिया ने 133 रन बनाए जिसमें सरवाथे की स्कोर आपको जानके हैरानी होगी सचिन तेंदल करने मात 27 ग गेंदों पर चोबीस गेंदों पर शायद ब्रेंडन मैकुलम ने साथ रन मारे जवाब में इंडिया टीम स्रिफ 87 रन बना पाई जिसके वज़ा से इंडिया 21 रनों से ये मैच हार गई लेकिन इस मैच को जो डिजाइन करने वाले मार्टिन क्रो ने ये डिजाइन ऐसा किय लोगों को भूत ही पसंद आया और इसमें रूची लोगों की बढ़ने लगी जिसकी वज़ए से टी ट्वेंटी फॉर्मेट को थोड़े से और चेंज़ेस करके लोगों के सामने लाया गया तो ऐसे ही और भी हमारे पास तर्थे हैं ऐसे और भी किस्से हैं अगर आपको य ऐसा किस्सा हो जिसको हम अपनी पब्लिक को सुना सकते हैं तो प्लीज हमें कमेंट करें थैंक यू